बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम Dr Waheed Ahsan है। आज की इस वीडियो सेशन में आपको बताना है कि मई के महीने में आप गाय भैंसों और भेड़ बकरियों में कौन सी VACCINE कर सकते हैं, उनकी क्या डोज रेट है और किस तरह आपने लगानी है। तो वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जिन भाइयों ने अप्रैल में भेड़ों और बकरियों में पीपीआर की VACCINE कर ली थी तो ठीक है, और गाय भैंसों में अगर आपने जो है वो बी क्यू मतलब ब्लैक क्वार्टर की VACCINE कर ली थी तो ठीक है। आ, तो अब नेक्स्ट आप मई में आएंगे। अगर आपने वो वैक्सीनें नहीं की तो ये अप्रैल के महीने की मैंने वीडियो बनाई हुई कि आप कौन सी VACCINE किस तरह कर सकते हैं, तो वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूँ, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट अगर वो आपने कर ली है अप्रैल वाली, तो अब मई का महीना है, तो इसमें आप जो है वो सबसे पहले बात करते हैं भेड़ और बकरियों में। इसमें आप जो VACCINE करेंगे वो है प्लूरो नमूनिया की। कंटो इसका पूरा जो नाम है सी सी पी पी इसे कहते हैं, कंटेजियस कैप्राइन प्लूरो नमूनिया। ये भेड़ बकरियों की नहायत ख़तरनाक बीमारी है, जिसमें जो है वो मेन इनका रेस्पिरेटरी सिस्टम जो निज़ाम तनफ़्फ़ुस का सिस्टम है वो अफेक्ट होता है। जानवर शदीद खांसता है, उसके नाक से जो है वो बलगम सी आती है और इंतहाई शदीद बुखार होता है, और बुखार होने के साथ साथ फिर जानवर खाना पीना छोड़ जाता है, और अगर इसका प्रॉपर इलाज ना किया जाए तो उससे जो है वो जानवर की डेथ भी हो सकती है। ख़ास तौर पे जो कमज़ोर भेड़ बकरी हैं तो उनकी जो है वो शरह अमवात में इजाफ़ा हो जाता है। तो इसकी VACCINE आप लाजमी कर लें। ये गवर्नमेंट के फॉर्म से भी अवेलेबल है, प्राइवेट आप लेना चाहते हैं तो प्राइवेट भी ले सकते हैं। इसकी जो डोज़ है वो VACCINE की वाइल के ऊपर लिखी होती है, आ, नहीं तो जनरल जो इनकी डोज़ है वो एक एम एल है और ज़ेर जिल्द लगानी होती है, जिल्द के अंदर लगानी होती है। आ, ये आप जो है वो सुबह ठंडे टाइम लगा लें या जिस वक्त जानवर आए उस वक्त। तो ये आप प्रेग्नेंट जो जानवर है उनको भी लगा सकते हैं, प्रेग्नेंट जानवर को भी मसला नहीं है। तो इसलिए आप प्रेग्नेंट का भी ख्याल किया करें, क्योंकि वो जो प्रेग्नेंट जानवर होते हैं, जो गबन जानवर होते हैं, उनको बीमारियां ज़्यादा लग सकती हैं। तो ये तो बात हो गई भेड़ बकरियों की। अब बात करते हैं कि जो गाय भैंसें हैं उनमें आप कौन सी VACCINE कर सकते हैं। थोड़ा मैं आपको ये बता दूं कि जो भेड़ बकरियां हैं उनमें अगर आपने ई टी वी की VACCINE, एंटीरोटॉक्सीमिया की VACCINE की हुई है अगर तीन महीने से पहले तो वो ठीक है। अगर आपने ई टी वी VACCINE किए हुए चार महीने से ऊपर हो गए तो वो ई टी वी की VACCINE आप लाजमी कर लें। तो उसका भी मैंने वो अप्रैल वाली वीडियो में बताया हुआ है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं कि कौन सी VACCINE आपने करनी है और किस तरह करनी है। क्योंकि जो ये ई टी वी जो बीमारी है एंटीरोटॉक्सीमिया, जिसे अंतड़ियों का जहर भी कहते हैं, तो ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है। इसमें भेड़ बकरियां जो हैं वो अचानक आपने मतलब ठीक ठाक रात को उनको बंद किया था, सुबह देखेंगे तो ठीक ठाक जो सेहतमंद बकरी है या बकरा है या भेड़ है, नर भेड़ या मादा भेड़, तो वो मरे पड़े होते हैं। तो इसलिए जो है ये इसकी वैक्सीन टाइमली करना बहुत ज़रूरी है। ये साल के किसी भी वक्त आ सकती है, तो इसलिए आप किसी भी वक्त जितना हो सके इसकी आप वैक्सीन लाजमी कर लें। और बात वही दोबारा मैं करूँगा कि जो है वो कोल्ड चेन की मेंटेनेंस आपने लाजमी करनी है कि जहाँ जो वैक्सीन है वो ठंडे उसमें पड़ी हो। नेक्स्ट जो है वो गाय भैंसों की वैक्सीन की बात आती है। तो गाय भैंसों में अब जैसे शुरू हो चुका है मई का महीना, तो इसमें अगर आपने चौड़े मार की की है तो ठीक है, नहीं तो फिर आप जो है ना चौड़े मार की लाजमी कर लें। उसकी डिटेल्स जो है वो मैंने अप्रैल वाले महीने की वीडियो में बताई हुई हैं। नेक्स्ट अगर वो आपने की हुई है चौड़े मार की, तो फिर आप जो मई में आपने करनी है वैक्सीन, वो जनरली होती है, एक बीमारी होती है जिसे थ्री डे सिकनेस भी कहते हैं, बोवाइन एफीमेरल फीवर भी कहते हैं, या जिसे आम ज़ुबान में विल का बुखार भी कहते हैं। तो ये बीमारी जो है वो मई के एंड में जब बारिशें शुरू होती हैं जून जुलाई अगस्त के महीने में, तो इस वक्त ये बीमारी आ सकती है। तो अगर अभी मई में आप कर लेंगे वैक्सीन तो अच्छी बात है, उससे ये है कि आपके जानवर की प्रोटेक्शन हो जाएगी। ये बीमारी भी बहुत ख़तरनाक है, इसमें जो है वो जानवर को शदीद बुखार होता है और जानवर खाना पीना छोड़ जाता है। जो ख़ास तौर पे प्रोडक्टिव जानवर है तो उनके लिए जो है वो मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो एक मिसाल मैं देता हूँ, ये वैक्सीन जो आपने करनी है वो बोवी शॉट वालों की है, इसका नाम है एफीमर, तो वो आप कर सकते हैं। ये बेसिकली जो है वाइल मिलती है जिसमें तीन डोज़ें होती हैं। आपने इसमें जो है वो छः एम एल जो है वो वाटर फॉर इंजेक्शन मिक्स करना है और दो सीसी फिर आपने लगानी है एक जानवर को, और ये दो सीसी लगेगी जिल्द के अंदर। और ये आप तीन महीने से ऊपर वाले जो है वो बछड़ों कटरों को लगा सकते हैं। और ये आपने जो है वो आ, जो भी प्रेग्नेंट वगैरह हैं उनको भी लगा सकते हैं, तो सेफ़ है। तो आज की वीडियो यही थी। मज़ीद भी अगर आपके ज़हन में कोई सवाल है तो आप कमेंट्स में या मेरे Whatsapp नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। तो दुआ में याद।